सब्सक्राइब करें Urdu Medium चैनल को और बेल आइकन को दबाएं। Asslamu alaikum. आज के लेक्चर में हम दसवीं जमात के इंग्लिश के chapter An Encounter of a Special Kind का पार्ट टू करेंगे। इससे पहले के पार्ट में वर्कशॉप का मैंने क्वेश्चन नंबर एट तक करा दिया था। आज इसके आगे कंटिन्यू करते हैं। इंशाल्लाह आज ये चैप्टर हमारा पूरा वर्कशॉप कंप्लीट हो जाएगा। देखिए सवाल नंबर नौ, Write a paragraph and give an appropriate title to it. एक पैराग्राफ बनाना है और उसको मुनासिब उन्वान देना है। Use the following points, इन पॉइंट्स की मदद से। तो पॉइंट्स क्या है? Birds and animals, love and affection, loyal, our best friend, serves us, protection and security, kindness, honest, compassion, do not hurt और डिस्ट्रॉय अस, लोनलीनेस अवॉइडेड। तो इसके लिए ये मुद्दा का इस्तेमाल करके हमें एक पैराग्राफ बनाना है और उसको एक उन्वान देना है। तो आइए मैं आपको बता देता हूँ पैराग्राफ कैसे लिखेंगे हम। तो देखिए सबसे पहले तो हम उन्वान देंगे एनिमल्स आवर बेस्ट फ्रेंड। अब पैराग्राफ बनाएंगे Man's relation with animal is very old. इंसान का रिश्ता जानवरों से बहुत पुराना है। The friendship between man and animal is more reliable. दोस्ती जो जानवर और इंसान के बीच में होती है उस पर हम बहुत ज़्यादा रिलायबल यानी भरोसा कर सकते हैं। दी पेट एनिमल्स यानी पालतू जानवर respond better to our care, वो हमारे केयर को, हमारी परवाह को अच्छे से रिस्पॉन्ड करते हैं, लव एंड फ्रेंडशिप को भी। They are loyal and faithful always, वो हमेशा ईमानदार और फेथफुल होते हैं। Cat, dogs, horses etcetera are our friend, ये सब हमारे दोस्त होते हैं। They serve us in different ways, वो अलग अलग तरह से हमें साथ देते हैं। Cats are very popular as pet, cat तो हम सब जानते ही हैं, पालतू जानवर के तौर पे बहुत मशहूर हैं। They are also very good to play with, वो खेलने के लिए भी बहुत अच्छी लगती हैं बिल्लियाँ। Dogs are kept as pets for protection and safety, कुत्तों को जो हम पालते हैं वो प्रोटेक्शन और सेफ्टी के लिए पालते हैं। They are very faithful and loyal, बहुत ईमानदार होते हैं वो। They help in protecting us from theft, चोरी से भी हमारे घर की हिफाजत करते हैं। They help in detecting and tracking thieves and criminals, जो चोर या जो क्रिमिनल होते हैं, मुजरिम होते हैं, उनका पता लगाने में भी ये बहुत कारामद होते हैं। Dogs are intelligent and have a very sensitive nose, बहुत ही होशियार होते हैं, उनकी नाक भी बहुत सेंसिटिव होती है जो ढूंढ निकालती है जल्दी से किसी को भी। Cows, buffaloes help farmers in farming, गाय भैंस जो है वो किसान की खेती बाड़ी में मदद करते हैं। Birds also help farmers by eating insect, परिंदे भी किसान की मदद करते हैं कीड़े मकोड़े को खाकर।
Birds also keep our surrounding neat and clean. परिंदे हमारे अतराफ को भी साफ़ सुथरा रखते हैं। Thus animals and birds are great and reliable friends of our, इसलिए वो हमारे बहुत अच्छे दोस्त भी होते हैं। Without them life would have lost half of its charm. अगर जानवर ना हो तो शायद हमारी ज़िंदगी का आधा लुत्फ़, जो मज़ा जो है वो तो यूँ ही ख़त्म हो जाए। So it is our duty to protect, save the life of animal and treat them friendly and do not kill them. इसलिए ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम उनकी हिफाजत करें, उनकी जान बचाएं, उनको उनके साथ दोस्ती के साथ, प्यार मोहब्बत के साथ पेश आएँ और उन्हें बेवजह ना मारे। चलिए दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 का ए है, complete the remaining blocks determining the types of news. अब ये ब्लॉक है, इसको हमें कंप्लीट करना है, जिसमें दो यहाँ दिया है, यानी न्यूज़ की कौन कौन सी किस्में होती है, तो बिजनेस और स्पोर्ट्स दिया हुआ है, और हमको लिखना है तो क्राइम, जुर्म से रिलेटेड, पॉलिटिक्स, सियासत से रिलेटेड, फिल्म्स, फिल्मों से, और इकोनॉमिक, माशियत से रिलेटेड। अब है टेम्पलेट फॉर न्यूज़ रिपोर्ट। एक टेम्पलेट दिया है किस तरह से रिपोर्ट लिखना चाहिए। तो पहले हेडलाइन होगी, फिर डेट लाइन, फिर इंट्रो और फिर शॉर्ट कंटिन्यूइंग पैराग्राफ। तो यहाँ पे एक मिसाल है, देखिए, read the following headline and write a news report, follow the steps as given. Headline को पढ़िए, न्यूज़ रिपोर्ट लिखिए, जो स्टेप्स दिए हैं उसको फॉलो कीजिए। तो यहाँ पर जो है हम लोगों को हेडलाइन है tiger attacks 8 year old at Rajiv Gandhi National Park. Rajiv Gandhi National Park में 8 साल के बच्चे को टाइगर ने, शेर ने मार दिया। तो डेट लाइन लिखा है थर्ड मई संडे। लीड लाइन है an 8 year old boy, 8 साल का लड़का Mukesh was killed by a tiger, उसे टाइगर ने मार दिया। Nearly at 3 P M on Saturday, तकरीबन शनिचर के रोज 3 बजे, in Rajiv Gandhi National Park in Mumbai, Mumbai के राजीव गांधी नेशनल पार्क में। अब बॉडी ऑफ द रिपोर्ट लिखना है, तो इसमें मैंने लिखा है the incident occurred when Mukesh was standing with his mother near the park. यह हादसा तब हुआ जब मुकेश अपनी माँ के साथ पार्क के करीब खड़ा था। Suddenly tiger jumped on him, अचानक एक शेर ने उस पर जंप लगाई, छलांग लगा दी, एंड ड्रैग्ड हिम अवे, और उसे घसीट कर ले गया। हियरिंग द स्क्रीम्स, ये चिल्ला पुकार सुनकर people of the slum located at Rajiv Gandhi National Park rushed to the spot. जो आसपास की झोपड़ियों में जो लोग रहते हैं राजीव गांधी नेशनल पार्क में, वो ये चिल्ला पुकार सुनकर वहां दौड़े। They also immediately call the police, फौरन उन्होंने पुलिस को इत्तला की। हु इन्फॉर्म फॉरेस्ट ऑफिशियल्स, जिन्होंने पुलिस ने बदले में फॉरेस्ट ऑफिसर को इत्तला कर दी। Search team set out in search of a boy out found nothing. Search team जो है वो बच्चे की तलाश में निकल पड़ी, लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं मिला। तो इस तरह से रिपोर्ट लिखनी होती है हमें।
देखिए इसका सी है read the following headline and write the date line, intro and a short containing paragraph. ये दो हेडलाइन हमें दी हुई है यहाँ पर, इनको पढ़ के हमें रिपोर्ट लिखना है जिसमें डेट लाइन और इंट्रो और शॉर्ट पैराग्राफ लिखना है। तो पहला है achievers narrate their success stories at career counselling event. Career counselling event में जो अचीवर है, जो कामयाब लोग हैं, उन्होंने अपनी कामयाबी की कहानी बताई। और India's first ever tourism university to be establish by I I H M, International Institute of Hotel Management ने इंडिया का पहला टूरिज्म यूनिवर्सिटी एस्टेब्लिश किया। तो ये दो उन्वान हमें दिए हुए हैं, इसकी निस्बत से हमें दो रिपोर्ट लिखनी है। तो आइए मैं आपको वो रिपोर्ट कैसे लिखना है वो बता देता हूँ। तो देखिए पहला था achievers narrate their success stories at career counselling event. तो नाम है पहले Sameer Shaikh, staff reporter, Monday May fourth two thousand twenty, ये डेट लाइन हो गई। Mumbai, success is not luck, hard work is a key of success and we should never give up hope. कामयाबी किस्मत से नहीं मिलती, मेहनत करना ज़रूरी होता है और हमें कभी उम्मीद नहीं हारना चाहिए। This kind of thoughts expressed in career counselling event, इस तरह की बातें करियर काउंसलिंग इवेंट में की गई, held at S M college Sunday, जो कि संडे के दिन एस एम कॉलेज में हुआ था। Top rankers of 2019 MPSC batch, MPSC batch के 2019 के topper Ahmad Khan, Arif Shaikh and Hamza Memon were present on the occasion, वो इस ओकेजन पे यहाँ मौजूद थे। And they express great need of hard work, जिन्होंने बच्चों को या लोगों को हार्ड वर्क यानी मेहनत की ज़रूरत के बारे में समझाया। Skill for the success in life, किस तरह ज़िंदगी में कामयाब होना चाहिए वो बताया। All the toppers unfold their road to success on this occasion, इस मौके पर कामयाबी के अलग-अलग रास्ते जो है वो टॉपर्स ने बताए कि उनकी ज़िंदगी में उन्होंने कामयाबी कैसे हासिल की। Mister Ajit Patil, MLA of Mumbai, was present on the occasion. Mumbai के एमएलए अजीत पाटिल भी इस मौके पर मौजूद थे as a chief guest, chief guest के तौर पर या मेहमान खुसूसी के तौर पर। He also guides the student on this occasion, इस ओकेजन पे उन्होंने बच्चों की रहनुमाई भी की। दूसरा हमारा था India's first ever tourism university to be established by IIHM, International Institute of Hotel Management. तो Times of India, New Delhi, May 4 2020। The International Institute of Hotel Management IIHM will soon be coming up with the country's first ever tourism university. ये पहली बार भारत के या मुल्क की पहली टूरिज्म यूनिवर्सिटी शुरू कर रही है जिसका नाम है IIHM university in West Bengal, West Bengal में, under the W B private university act, West Bengal private university act के तहत, in collaboration with world's top institution, दुनिया की टॉप अदारों के साथ मिलकर।
डॉक्टर सुबोर्नो बोस सीईओ, जो सुबोर्नो बोस जो है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं आईआईएचएम के ग्रुप के, उन्होंने कहा our vision is to create finest tourism university in the world. हमारा मकसद है कि हम दुनिया की सबसे अच्छी टूरिज्म यूनिवर्सिटी बनाएं, which will provide huge job opportunities for student, जो बच्चों को बहुत सारी रोजगार के मौके फराहम करे। IIHM is investing 150 crore in setting up the university. IIHM जो है वो इस यूनिवर्सिटी के बनाने में 150 करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं। चलिए बच्चों दूसरे सवाल की तरफ चलते हैं। देखिए अब हमें दिया है Language Study। पहला है प्रेजेंट पार्टिसिपल। प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होता है? The form of verb ending in I N G, verb की वो किस्म जिसके आखिर में I N G आए, which is used in forming continuous tense, जो कंटिन्यूअस टेंस में भी इस्तेमाल किया जाता है। मिसाल के तौर पर he is sitting here, इसे प्रेजेंट पार्टिसिपल कहते हैं। Present participle can also be used as an adjective, इसका इस्तेमाल एडजेक्टिव के तौर पे भी किया जा सकता है। For example he uses a walking stick, तो यहाँ पे देखिए ये वॉकिंग जो है एडजेक्टिव है। Now find out the I N G form from the story and classify them into the following table. अब हमें इस कहानी से ढूंढना है और प्रेजेंट पार्टिसिपल जो एडजेक्टिव के तौर पे यूज हुए वो यहाँ लिखना है और प्रेजेंट पार्टिसिपल जो वर्ब के तौर पे कंटिन्यूअस टेंस में इस्तेमाल हुए वो यहाँ लिखना है। तो मैंने लिख दिया, पहला मिसाल के तौर पर दिया है twinkling eyes was oozing. Oozing का मतलब होता है ओवरफ्लोइंग। तो पहले हम लोग एडजेक्टिव वाले देख लेते हैं। तो leaving the book, watching the baby, reading story, carrying arms और म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, ये एडजेक्टिव हो गया जो इस सबक से लिए गए हैं। और प्रेजेंट पार्टिसिपल जो वर्ब के साथ है वो है स्टार्टेड पॉन्डरिंग, पॉन्डरिंग का मतलब होता है डीप थिंकिंग। फिर started throwing, was holding, was going, was breathing. तो इस तरह से हमें बनाना है। चलिए इसके बाद है दूसरा सवाल, spot the error and correct the following sentence. जुमले में से गलती ढूंढनी है और फिर उसे सही करना है। तो यहाँ पर है my grandparents laid down for an afternoon nap, तो लेड गलत है, यहाँ पे ले आएगा। A stranger were knocking at our door, stranger एक है तो वर नहीं आएगा, वॉज आएगा। My sister and I shares a study room, तो अब दो लोग हो गए, एक से ज्यादा हो गए तो शेयर आएगा। One of my friend is leaving school, one of my friends होगा, मेरे दोस्तों में से एक, तो फ्रेंड्स आएगा। A flock of birds were flying overhead, तो यहाँ वर गलत है, यहाँ वॉज आएगा। परिंदों का झुंड, यहाँ पे परिंदे, परिंदों भले ज्यादा है लेकिन यहाँ पे झुंड एक है इसलिए वॉज इस्तेमाल होगा। चलिए तीसरा सवाल, rewrite the sentence as per instruction given along with, जो आगे इंस्ट्रक्शन दिए उसके अकॉर्डिंगली। ये टेंस है बच्चों, यहाँ पे टेंस करना है हमें।
I took the baby langur to our backyard, इसमें हमें पास्ट परफेक्ट टेंस करना है। तो जैसा कि हम जानते हैं पास्ट परफेक्ट का जो हेल्पिंग वर्ब है वो हैड है और उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखा जाता है। तो यहाँ पे देखिए आई टुक जो है ये वर्ब है, तो आएगा आई हैड टुक का बन जाएगा टेकन, बाकी पूरा ऐसे ही रहेगा। तो जवाब बनेगा I had taken the baby langur to our backyard. दूसरा देखिए she simply sat there quietly, इसका हमें बनाना है प्रेजेंट कंटिन्यूअस। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस में इज एम आर आता है, तो शी के साथ इज आ जाएगा और वर्ब के साथ आई एन जी लग जाएगा, तो हो जाएगा she is simply sitting there quietly. तीसरा है the mother langur looked straight into my eyes, इसका हमें बनाना है simple present tense. Simple present tense में डू डज इस्तेमाल होता है, अगर नाम है तो नाम के साथ डज आएगा और डज जब वर्ब के अंदर छुप जाता है तो वर्ब के साथ एस या ई एस लगता है। तो यहाँ बनेगा द मदर लंगूर, तो क्योंकि ये नाम है मदर लंगूर इसलिए लुक्स हो जाएगा, डज आएगा तो लुक्स, बाकी पूरा ऐसे ही रहेगा। देखिए the mother langur looks straight into my eyes. Last है she survey she surveyed the area for the vicious male langur. Vicious का मतलब होता है इविल, जालिम। तो यहाँ पे हमें करना है सिंपल फ्यूचर टेंस। सिंपल में विल शैल आता है, शी के साथ विल यूज होता है और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखा जाता है, तो बन जाएगा she will survey the area for the vicious male langur. तो बच्चों इसी के साथ ये पूरे सबक के जो थे वो चिट चैट भी हमने कर लिया और वर्कशॉप भी कर लिया जो कि दो पार्ट में है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा।
अगर आपको ये video अच्छा लगा तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और इस channel को ज़रूर सब्सक्राइब करो और अपना बहुत ध्यान रखो। Thank you.